दुस्तो जैसा कि आप सभी को पता होगा, यूएन में भी बैठक चल रही है, और पाकिस्तान हर इंटरनेशनल संगठन में जम्मु किस्मिर के मुद्धे को उठाता है, और भारत उसे हमेशा धोता है, और इस बार तो भारत ने पाकिस्तान के साथ साथ तुर्की को भी धोया शयुक्त राष्ट की मन से भारत ने पाकिस्तान और तुर्की दोनों को करारा जवाब दिया है कि आप हमारे आंतरिक मामलों में दखल अंदाजी ना करें तो ज़्यादा बैतर होगा आपके लिए और ये जो आप भारत की गलच भी बनाने की कोशिस कर रहे हैं दुनिया के सामने ये भारत कते ही बरदास नहीं करेगा भारत पर उंगली उठाने से पहले अपने ग्रीवान में जहाग करके देखिए जिसके हाथ खुद खुन से रंगे हो वो चला है दूसरों को मानफता का ग्यान देने तो चली समझते इस वीडियो के माधियम से कि पाकिस्तान ने ऐसा क्या बोला कि भारत ने पाकिस्तान को धोया तुर्की को धोया ये मिटिंग जो चल रही है इसमें जम्मू कस्मीर का मुद्दा क्यों उठाया गया आखिर यूएन में कौन सी बैठक चल रही है चली जानते इस वीडियो के माधियम से असान भासा में नमस्कार दोस्तों मैं हुगास और आप देख रहे हैं ओलेली आफेर्स दोस्तों सबसे पहले आपको बढ़ा दे कि यूएन में ये जो मिटिंग चल रहा है यूएन एचरसी का सेसन ये 26 फरवरी को इस्टार्ड हुआ है जो कि 5 अपरेल तक चलेगा और इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो भी बातचीत हो रही है वो border diplomatic resources का हिस्सा है और किसी भी देश के साथ दूसरे देश का border issue वो उनका आपस का मामला होता है अभी पिछले साल अगस 2023 में भारत ने कहा था कि हम एक ऐसे environment को create करना है जो कि terrorism से मुक्त हो हम पाकिस्तान के साथ जगला नहीं करना चाते हैं हमें अपना गुरो करना है आप अपना गुरो कीजिए लेकिन दुरभाग की बात है कि पाकिस्तान ready नहीं है ये कितना भी मार खाये सुधरने वाला नहीं है जो पाकिस्तान भारत ने इसे दिया है उसको तो ये सही से समालनी पा रहा है और जम्मु कस्मेर के मुद्दय को लेकर के हवा में उड़ रहा है पहले जो मिला है जितनी आवादी है जितने लोग हैं पहले उसे तो कंट्रोल कर लो गरिवी में उनका देश डुपते जा रहा है भारत ने किलियर कहा कि हमारे जो भी प्रोसी देश हैं हम वहाँ पर टेरेरेजम मुक्त इंवारोमेंट को जाते हैं तभी हमारा किसी भी प्रोसीदिस के साथ रिलसंसी बेटर होगा अदरवाइज आप सोचिएगा कि बॉर्डर पर आप धानली कीजिएगा और भारत आपके गुरों में सपोर्ट करेगा तो ऐसा कभी नहीं होने वाला है या तो कट्टर दुस्मन बन जाओ या तो कट्टर दोस्ट बन जाओ हमें बीच वाले आदमी नहीं चाहिए गैस युनाइटेट नेशन में युनेटेट नेशन में युनेट एचारसी की जो मिटिंग चल रही है इस काउंसील को 15 माज 2006 में युनाइटेट नेशन जेनरल असंबली के द्वारा इस्टेब्लिस किया गया था बाद में इसे रिप्लिस कर दिया गया युनाइटेट नेशन कमिशन ऑफ हुमन राइट्स तो हुमन राइट्स में जो भी चीज आते हैं उनको यहाँ पर परमोड किया जाता है इसका जो बैटेक होता है इसमें कौन-कौन मेंबर होंगे इसे उनाइटेट नेशन जेनरल असंबली के द्वारा इलक्ट किया जाता है बिसिकली 3 साल के लिए इसमें सीटो का बढ़वारा किया जाता है जैसे कि अफरेका से 13 देश होंगे, एसिया से 13 देश होंगे, इस्टर्न यूरोप से 6 देश होंगे, लैटिन अमरीका से 8 देश होंगे, तो इस तरह से सीटों का यहां पर बढ़वारा किया जाता है, और फिर 3 साल बाद बांकी जो बचे मेंबर होते हैं, उनको इलक्ट किया जाता है, तो अभी का जो मीटिंग चल रहा है, इसमें भारत भी सामिल हुआ है, तो इस मीटिंग के दोरान पाकिस्तान ने जम्मु कस्मिर के बारे में मैंसन किया, बिसिकली कुछ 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 कॉमेंट किया, जम्मु कस्मिर को लेकर के भारत के बारत के उपर और ना सरी बलकि पाकिस्तान के साथ साथ तरकी भी दोनों ने मिलकर के भारत के उपर उल्टा सीडा कॉमेंट किया UNHRC में भारत की जो फर्ष्ट सेक्रेटरी है अनुपम्मा सिंग वो स्पिकर है जो भारत के तरफ से बोलती है तो उनके तरफ से खेज जताया गया कि किस तरह से तुर्की और पाकिस्तान बार बार जम्मु कस्मिर का मुद्दा उठाते हैं इन्होंने कहा कि जम्मु कस्मिर हमारा इंटरनल मेटर है आपको हमारे इंटरनल मेटर में दखल देने से बचना चाहिए ये आपके फ्यूजर के लिए अच्छा होगा उन्होंने कहा कि बहुत ही दुर्भाग पूर्ण की बात है कि इस कॉंसिल का मिस्यूज किया जा रहा है इन देशों के द्वारा भारत के उपर जूटे आरोप लगाए जा रहे है जूटे एलिगेशन लगाए जा रहे है तो पाकिस्तान को रिस्पॉंस देते हुए भारत के द्वारा मैनली तीन चीजों को हाइलेटर किया गया सबसे पहले भारत के द्वारा ये कहा गया कि जम्मो कस्मीर लदाग ये भारत का इंटरनल पार्ट है ये भारत का एक राज है जिसको हमसे कोई दूर नहीं कर सकता है और भारत सरकार अपने समवेधानिक तरीके से जो भी कर रही है ये हमारे द्वारा किया जा रहा है ये हमारा इंटरनल मेटर है तो आप बिल्कुल भी इसमें दखल अंदाजी ना करें दूसरी चीज जो खुश सिस्टेमाटिक प्रकुशन को इंस्टुलाइजेशन करता है मतलब जो देश अपने ही अलबसंख्यक लोगों को उत्पिलन करता है जहां पर खुद हुमन राइट्स नहीं है वो भारत के उपर कॉमेंट कर रहा है हुमन राइट्स को ले करके पाकिस्तान जैसा देश भारत को हुमन राइट्स सिका रहा है भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांतरिक देश है जहाँ पर अलग धर्मों के लोग मिल करके रहते हैं भारत में महिला हो चाहे पुरूस हो चाहे किसी भी जाती धर्म का लोग हो सबको एक समान अधिकार प्राप्त है इंपक्ट UNHRC में जो हमारी स्पीकर है उनके द्वारा पाकिस्तान के एक इंसिडेंट को भी हाइलेटेट किया गया उन्होंने पाकिस्तान के जरन वाला इसू को highlighted किया और उन्होंने बताया कि कैसे पाकिस्तान में जो इसाई धर्म को मानने वाले जो अलप संक्याक लोग है पाकिस्तान में अगज 2023 में 19 चर्चों को जला दिया गया था इसके लाबा वहाँ के 89 क्रिश्चन हाउस को भी जला दिया गया था अगर हिंदू की बात करें तो हिंदू पाकिस्तान में ना के बराबर हैं उनको तो पहले ही मार काटके फिक दिया गया है तो ये इंसिडेंट हुआ था पाकिस्तान के जरन वाला में ये लोग अलग अलग धर्मों के लोगो को मारते हैं पिटते हैं अपने देश से जाने के लिए काते हैं ये हमें बताएंगे कि human rights क्या होता है अरे भारत में आके देखो आपने वाँ पर हिंदू को मार के भगा दिया Christian को मार के भगा रहे हो भारत में ऐसा कुछ नहीं होता है चाए मुस्लीम हो चाए हिंदू हो चाए क्रिश्चन हो सब भारत में अजादी से रह रहे हैं सब को एक समान अधिकार पराप्त है बड़े आई human rights सिखाने वाले तो अनुपम्मा सिंग के द्वारा डायर कहा गया कि आप पहले घर में जाकिए कि आपके घर में क्या हो रहा है उसके बाद भारत को सिखाईएगा human rights के बारे में इसके बाद इन्होंने एक और मुद्दा उठाया जो बहुत important है कि एक ऐसा देश जो की terrorist को ना केवल पना देता है बलकि उसको promote करता है उसको celebrate भी करता है UNSC censor terrorist को promote करता है वो डेश देश भारत पर comment कर रहा है तो प्लीज ये सब बकवास करना बंद कीजिए हमें human rights मत सिखाईए अलग-लग धर्मों के साथ मिलकर के कैसे रहा जाता है इसका पहचान है भारत तो प्लीज पाकिस्तान तरकी आप लोग भारत पर comment मत कीजिए आपके मुँसे सोबा नहीं देता है तुर्की में जब भुकम आया था तो हमने mission दोस्त ना जाने कितने mission के जरी हमने तुर्की की मुदद की थी रहत मोचाई थी और वो भारत पर comment कर रहा है human rights के बारे में आप अपने रहे comment box में ज़रू दिजिए और ऐसे लेटर सब्डेट के बारे में जानने के लिए माज चैलेंज से जोड़िए नाव ठैंकी पर वाचिंग मिलते हैं अगले वडियो में एक नई जनकारी के साथ तब तक के लिए जाहिंद